में तो धनिया हर कोई उगा लेता है, मोस्टली सभी उगा लेते हैं, इतना कोई हार्ड टास्क नहीं है ये। सबसे बड़ा टास्क होता है गर्मियों में धनिया उगाना। तो आज वही मेथड मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे गर्मी में आप भरी गर्मी में धनिया बहुत अच्छे से उगा पाएँ, क्योंकि ये बहुत ही महँगा मिलता है गर्मियों में, जो कि सर्दियों में बिल्कुल ऐसे ही मिल जाता है, फ्री में ही आपको बहुत सारी बड़ी गड्डी गड्डी मिल जाती है। और अगर आप अभी धनिया मांगोगे गर्मियों में तो दस रुपये का एक आपको मतलब उसका तार देंगे धनिया का, जैसे कि सोने के भाव हो। तो सबसे पहले आपको नॉर्मल जो सोयल मिक्सचर होता है वो बना लेना है। फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट मिट्टी लेनी है, थर्टी परसेंट खाद और दस परसेंट अपना कोकोपीट और जो नीम खली वो सब आपको मिलाकर इसको छोड़ देना है। दो दिन के लिए भिगोकर छोड़ दें इसे। और फिर जो आप ग्रो बैग ले रहे हो उसकी गहराई थोड़ी ज़्यादा लेना, नौ इंच, दस इंच, बारह इंच होगी तो अच्छा रहेगा, क्योंकि जैसे सिक्स इंच वाला जो ग्रो बैग है उसमें मिट्टी बहुत जल्दी सूख जाती है गर्मियों में, दोनों टाइम पानी देंगे तो भी प्रॉब्लम होगी उसमें। तो ये चीज़ ध्यान में रखना और डायरेक्ट छत पे मत रखना उसको, थोड़ा सा ऊपर किसी पे रखना कि वो छत से ज़्यादा गर्मी बन जाती है। फिर उसके बाद आपको करना है कोकोपीट लेनी है, ओनली कोकोपीट ही सब बनाकर भर लो और फिर कोकोपीट लेनी है, उसकी दो तीन लेयर सॉरी दो तीन इंच मोटी लेयर आपको इसके ऊपर बना देनी है। मिट्टी के ऊपर अपना जो मिट्टी डाल रखी है उसके ऊपर सोइल मिक्सचर बना रखा, बना के छोड़ रखा है उसके ऊपर बस आपको डालनी है, मिक्स नहीं करनी है ये जो कोकोपीट है। फिर उसको हल्के हाथ से थपथपा देना है। कोकोपीट इसको मॉइस्चर बना के रखेगी, मेंटेन करके रखेगी। जो पानी हम देंगे वो उसमें थोड़ा सा होल्ड रहेगा, वो मतलब ऐसे ड्रेन भी रहती है मिट्टी और पानी को भी होल्ड भी करके रखती है, तो ये अच्छा काम रहता है। फिर आपको अपना धनिया का बीज ले लेना है। अभी अगर आप शॉप से धनिया लेकर आओ तो उससे बोल देना शॉपकीपर से कि गर्मियों वाला ही धनिया दें हमें, सर्दियों वाला धनिया इस टाइम नहीं चलता है। और ध्यान दे दें कि वो ऐसे दो टुकड़े हुए रहें धनिया के, ज़्यादा नहीं हुए रहे और सिंगल मतलब साबुत भी नहीं हो, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें। और फिर बस उस धनिया को आप स्प्रिंकल कर दो अपने उस पर, बहुत ईजी है, लग जाएगा। इस पर मेन रोल है कोकोपीट का। और बस ये चीज़ ध्यान में रखनी कि डायरेक्ट जो आपकी छत है उसके कॉन्टेक्ट में ना हो जो ग्रो बैग में आप लगा रहे हो, क्योंकि उसमें भी हीट हो जाती है, नीचे वो पत्थर होता है वो गर्म हो जाता है, तो फिर हीट से इसकी ख़राब हो जाती है धनिया की जो रूट्स हैं। पूरे मतलब इस पर स्प्रिंकल करके आपको इसके ऊपर फिर क्या करना है, पानी डाल देना है। पानी डालने से पहले आपको हल्के हाथ से इस धनिया के बीजों को भी ऐसे प्रेस कर देना है, थप थपा देना है, ताकि पानी के साथ ही उधर इधर उधर हिले ना। और बस फिर पानी डाल देना, हल्का हल्का पानी स्प्रिंकल करोगे इसके ऊपर, क्योंकि मैंने धनिया खूब सारा डाला था। मुझे लगा कि इन केस अगर कोई बीज ख़राब हुआ नहीं उगा तो फिर मेरे पास खूब सारा धनिया उग जाएगा। हल्के हाथ से ऐसे थपथपाया और फिर उसके बाद में बहुत कम सा पानी डालना है, क्योंकि मिट्टी पहले से गीली है। और बस हमें एक हल्का सा पानी स्प्रे करना है इसके ऊपर और फिर वापस हमें कोकोपीट डालनी है इसके ऊपर। वही एक दो लेयर, एक दो इंच मोटी लेयर आपको इसके ऊपर बनानी है। और बस इसमें हल्की सी नमी बना के रखनी है, सूखी नहीं होनी चाहिए।
हल्का मॉइस्चर बना के मेंटेन करके रखना है और फिर देखोगे कि बहुत ही जल्दी पाँच से सात दिन में आपका धनिया उगने लग जाएगा। मैं नॉर्मल इसमें पहले धनिया उगाया था नॉर्मल मिट्टी में मेरे हस्बैंड ने, लेकिन वो नहीं उगा अभी अप्रैल महीने में। और जो मैंने कोकोपीट में उगाया था वो भी मैं आपको दिखाऊँगी कि वो उग गया, पूरा का पूरा उगाया है। तो मैं ये अपना अप, जो मतलब अपनाया हुआ मेथड है वही आपको दिखा रही हूँ जो कि सक्सेस हुआ है। बस इसमें एक कोकोपीट डाल दो और कोकोपीट को वापस से फिर आपको हल्के हाथ से थोड़ा सा थपथपा देना है कि धनिया के जो बीज इधर उधर डिस्टर्ब हुए हैं वो अच्छे से कवर हो जाए और अच्छे से उग जाए। धनिया को अगर गर्मी में अभी भी आप दो तीन घंटे की धूप भी मिल जाएगी तो बहुत अच्छे से हो जाएगा, नहीं आप सेमी शेड एरिया में रख दो जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती हो। मेरी छत पे ऐसी जगह नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि इसको मैं सेमी शेड एरिया में रखूँगी, थोड़ा जर्मिनेट हो जाएगा उसके बाद, और उसके बाद मैं आपको रिजल्ट दिखाऊँगी कि कैसा क्या रिजल्ट रहता है। लेकिन ये रिजल्ट सक्सेस रहेगा, आप ट्राई ज़रूर करना। इससे आपके घर में मई जून में पूरे आप आराम से धनिया आपके पास रहेगा और जुलाई में भी रहेगा। और आप दुकानदार के मुंह की तरफ नहीं देखना पड़ेगा जब वो दस रुपए में सिर्फ एक तार धनिया का पकड़ाता है। वो टाइम बहुत ही बुरा लगता है कि सर्दियों में इतना भर भर कर होता है और गर्मियों में बिल्कुल एक तार धनिया का देते हैं दस रुपये का, जैसे कि वो कोई सोना हो, ऐसे ही देते हैं। अब दिखाती हूँ मैं आपको कि जो मैंने कोकोपीट में उगाया था उसका रिजल्ट। ये देखिए कोकोपीट में मैंने उगा दिया था ये, और ये देखिए सारा उगाया है। और जो नॉर्मल मिट्टी में उगाया था वो बिल्कुल भी नहीं उगा। मेरे हस्बैंड ने उगाया था, उन्होंने देखा था कि शायद उग जाएगा, और ये मैंने कोकोपीट में उगाया था तो ये उग गया था। तो कोकोपीट में उगाओगे तो आप आराम से उग जाएगा। और ये देखिए मेरा जो पहले मैंने मार्च में उगाया था उस धनिया को देखिए कितना अच्छा धनिया हो रहा है, आराम से चल रहा है, हार्वेस्टिंग भी मिल रही है। होपफुली आगे तक भी चलता रहेगा। Thanks for watching.